आप 23 साल से लेकर के 35 साल तक हैं और Bank of Baroda में जॉब करना चाहते हैं तो ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए है, ठीक है। काफ़ी सारी पोस्ट हैं, आप देख सकते हैं 159 के आसपास पोस्ट हैं और 23 साल मिनिमम एज है और 35 साल मैक्सिमम है। और इससे पहले मैं बता दूं, अगर आप आगे सुनने जाएं इसे, ये पूरी की तरह ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट आपका पाँच साल तक के लिए रहेगा, ठीक है। और इसको जब आपकी परफॉर्मेंस देखी जाएगी बहुत अच्छी है तो पाँच साल से एक्सटेंड कर देंगे अगले पाँच साल के लिए, फिर पाँच साल के लिए, ठीक है। और इसमें जो है एक्सपीरियंस्ड बंदे मांगे गए हैं। हाँ, डिग्री के नाम पे आप देखोगे तो सिर्फ डिग्री मांगी गई है और कुछ नहीं मांगा गया है, कोई भी एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट नहीं मांगा है। अगर आपके पास सिर्फ डिग्री होल्डर हो आप, अब आप चाहे आप बी कॉम हो, बी एस सी हो, है ना, या फिर आप इंजीनियरिंग डिग्री वाले हो, कोई भी डिग्री अगर आपके पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन एक्सपीरियंस मिनिमम मांगा गया है दो साल का, है ना। अब बैंक से जुड़ी हुई बात है तो किस में है और रोल कैसा होगा, और देखिए सिलेक्शन कैसा होना है। सिलेक्शन इसका होगा दोस्तों कि पूरा का तरीके से पहले तो ये आपका एप्लीकेशन शॉर्टलिस्ट करेंगे। जैसे आप एप्लीकेशन सबमिट करोगे ना, पूरा फॉर्म ऑनलाइन भरना है, लिंक मैं सब प्रोवाइड कर दूंगा, उसकी चिंता मत करना। तो आप जो भी फॉर्म ऑनलाइन भरेंगे जितने भी लोग, तो इसमें क्या ये आपके एक्सपीरियंस, आपके मार्क्स, है ना, इन सबको देखते हुए कट ऑफ तैयार करेंगे, तो यहाँ से वो शॉर्टलिस्ट करेंगे, ठीक है। और ये पूरी तरीके से इनके हाथ में कि किस तरह से शॉर्टलिस्ट करेंगे, क्या नंबर रहेगा, ठीक है। और अगर दो लोग के नंबर एक जैसे हो गए तो फिर किसको शॉर्टलिस्ट करेंगे, जिसकी उम्र ज़्यादा होगी उसको शॉर्टलिस्ट कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। ये आप समझ गए आप मेरी बात। जैसे शॉर्टलिस्ट कर लेंगे तो बनी बात आपको बुलाया जाएगा। और आपको बुलाने के लिए आपको पता कैसे चलेगा कि आपको बुलाया गया, ये एडमिट कार्ड आप कैसे, आपको ये खुद मेल कर देंगे, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। इसीलिए मेल आईडी और फ़ोन नंबर बिल्कुल सही भरना, क्योंकि या तो ये मेल करेंगे या तो एसएमएस कर देंगे कि भैया आप शॉर्टलिस्ट हो गए, आपका पर्सनल इंटरव्यू होना है, आपका वेन्यू ये रहा, तो आपको वहाँ पर पहुँच जाना है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। लिंक वगैरह तो मैं बता ही दूंगा आपको, आपको दिख रहा होगा। तो जो पोस्ट है दोस्तों वो है रिसीवेबल मैनेजर की है और ये पूरी तरीके से कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर है, ठीक है। जो टाइम टू टाइम अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रही तो बाद में इसे बढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। और पूरी तरीके से सिर्फ ऑनलाइन फॉर्म है, ये भी मैंने बता दिया। 159 ब्रांच रिसीवेबल मैनेजर की ये जो पोस्ट है खाली, ये आपने देख लिया। ग्रेजुएशन के नाम पर सिर्फ इतना है, मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। और उसमें से खासतौर पर ये बोला कि एक साल का एक्सपीरियंस तो ये दिख रहा है ना, एक साल का एक्सपीरियंस तो should be in collection profile with banks, मतलब कलेक्शन प्रोफाइल में रहा हो आपका, या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट में रहा हो, है ना, रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ में कहीं पर भी ऐसा रहा हो, ठीक है। तो ओवरऑल दो साल का एक्सपीरियंस है। और किसी के पास तो छः महीने का भी एक्सपीरियंस है ना तो उसको मान्य नहीं किया जाएगा, तो ध्यान रखेंगे कि मिनिमम दो साल चाहिए। अब क्या है कि मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कि कास्ट वाइज कितनी वैकेंसी है और स्टेट वाइज कितनी वैकेंसी है। अब देखिए ये जो वैकेंसी खुली है ना पूरी तरीके से स्टेट वाइज है। स्टेट वाइज मैं यहाँ पे इसलिए फोकस कर रहा हूँ क्योंकि जो मेरिट लिस्ट तैयार होगी ना वो स्टेट वाइज ही तैयार होगी। ये जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर है ना ये स्टेट वाइज होगा, यानी कि हर राज्य का अलग अलग कट ऑफ होगा, हर राज्य की शॉर्ट लिस्ट अलग होगी। मतलब मध्य प्रदेश वाला सर्कल जो होगा Bank of Baroda का, वो मध्य प्रदेश के हिसाब से बच्चों को सिलेक्ट करेगा, यूपी का जो होगा वो यूपी के हिसाब से बच्चों को सिलेक्ट करेगा, समझ गए ना। तो सबका स्टेट वाइज अलग अलग कट ऑफ है, तो सबकी मेरिट लिस्ट भी स्टेट वाइज ही आएगी, तो इसमें भी परेशान मत होइएगा, ठीक है दोस्तों। और चिंता मत करिए, मैं यहाँ पे सिर्फ Notification नहीं बताता, उससे जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन लेकर के आता हूँ, ठीक है। और आपको पता है कि मैं हर तरह की जॉब की यहाँ पर डिस्कशन करता हूँ, ताकि इसीलिए नाम ही है इसका Discussion with Manoj, ठीक है। क्योंकि इसमें क्या है ना, मैं सिर्फ ये नहीं बताता हूँ आपको कि जो है ये vacancy है, ये vacancy है, उसकी फर्दर आपके साथ रहा, जैसे रोल नंबर आ गया, कब एडमिट कार्ड है, कहाँ है भाई, कौन सा टायर वन है, उसे फिजिकल होना है, पर्सनल इंटरव्यू होना है। और इतना बता के नहीं छोड़ूंगा, ये बताऊंगा पर्सनल इंटरव्यू में आपको पढ़ के क्या जाना है। अभी आप रुके रहे हो, अभी आप रुके रहो, अभी आपको बताता हूँ। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट होती है चीज़ें पीडीएफ की, है ना, अभी आप समझ जाएंगे। देखिए, और वही पूछेगा आपसे, आप ज़्यादा चिंता मत करो। अगर आप ऑलरेडी कहीं काम कर रहे हो तो उसमें से कुछ पूछ लेगा आपसे, ठीक है। बाकी मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ। अच्छा देखिए, अब स्टेट वाइज ऐसा दोस्तों कि आंध्र प्रदेश में आप देख सकते हैं, यहाँ पे पूरे स्टेट वाइज लिखा हुआ, आंध्र प्रदेश में पाँच है, अरुणाचल में दो है, असम में ये है चार, बिहार में सात, छत्तीसगढ़ में पाँच है, गोवा में तीन है, गुजरात में अठारह है, हरियाणा पंजाब में दस हो गई, हिमाचल प्रदेश में तीन हो गई, जम्मू कश्मीर में एक, झारखंड में तीन, कर्नाटका में सात, केरला में पाँच, ठीक है। अब देखिए मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में भी सात ही है, सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में तेईस पोस्ट है, ठीक है, तेईस है। फिर उसके बाद आपने देखा होगा अट्ठारह है, ठीक है, और दस तो दो जगह है, आपने देख लिए हैं, है ना, और दस एन सी आर, नागालैंड मिजोरम सब में एक एक है, मणिपुर में वो जो नॉर्थ ईस्ट अपनी कंट्रीज़ है उनमें सब में एक एक दिख रहा है, राजस्थान में सात है, उड़ीसा में सात है, तमिलनाडु में पाँच है, त्रिपुरा में एक है, उत्तर प्रदेश उत्तराखंड में पंद्रह है, और वेस्ट बंगाल सिक्किम निकोबार में सात है। तो ये तो होगी स्टेट वाइज, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पर कि आपके कास्ट वाइज कितनी दी गई है। तो आपको दिखेगा कि अगर आप एससी से बिलोंग करते हैं तेईस पोस्ट है, एसटी से हैं तो ग्यारह है, ओबीसी से हैं तो बयालीस है। अच्छा ये भी ध्यान रखेंगे कि ओबीसी जो होता है ना दोस्तों, ओबीसी दो तरीके से बटा हुआ है, एक होता है क्रीमी लेयर और एक होता है नॉन क्रीमी लेयर, ठीक है। तो ये जो आरक्षण होता है ना, ये हमेशा नॉन क्रीमी लेयर के लिए मिलता है, कभी भी क्रीमी लेयर को आरक्षण नहीं मिलता है। तो सर क्रीमी लेयर कहाँ चले जाते होंगे अगर इनको आरक्षण नहीं मिला तो? इनको जब फॉर्म भरना होता है ना तो ये जनरल कैटेगरी की तरह फॉर्म भरते हैं अपना, ठीक है। तो सर ये नॉन क्रीमी लेयर होते कौन है? देखिए दोस्तों, इसमें क्या है ना, सालाना आय के हिसाब से इनको बांट दिया गया। मतलब ओबीसी तो दोनों ही है, लेकिन ओबीसी का ऐसा परिवार जिसकी पूरे साल भर की कमाई पूरे परिवार की मिला करके आठ लाख से अगर कम होती है तो उसे नॉन क्रीमी लेयर कह देते हैं, और यहीं अगर वो आठ लाख से ऊपर होगी तो उसे ओबीसी में क्रीमी लेयर कह देते हैं। अब ये हम बोलने से तो नहीं मान लेंगे, बनी बात, इसका एक सर्टिफिकेट लगता है जो भरना पड़ता है, जिसमें सरकार जांच करती है, हाँ भाई कि इनके बच्चे जो हैं वो अठारह साल से कम के हैं, है ना, और इनके पास पाँच एकड़ की कहीं ज़मीन नहीं है, सौ एकड़ की कोई म्यूनिसिपैलिटी में ज़मीन नहीं है, है ना, ये इनका खुद का प्लॉट नहीं है, ऐसा बहुत कुछ होता है ना, एग्रीकल्चर लैंड इतना, ऐसा कुछ देखेंगे पूरा, है ना, तब बोलेंगे आपको एन सी एल, और तब आपको इसका फ़ायदा मिलेगा, मतलब तब आप इस बयालीस सीट पे लड़ सकते हो, वरना आप जनरल की सीट से लड़ना पड़ेगा आपको, ठीक है दोस्तों। तो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए यहाँ पे बयालीस है, ईडब्ल्यूएस, अच्छा अब ईडब्ल्यूएस कौन होता है? इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन होता है दोस्तों, ठीक है। जैसे जनरल कैटेगरी होता है ना, जनरल कैटेगरी वाले ही ईडब्ल्यूएस कहलाते हैं, ये ध्यान रखना है आपको। अब सर जनरल कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस कौन होंगे? जैसे creamy layer non creamy layer में अंतर था ना, बस वैसे ही जनरल और ईडब्ल्यूएस में अंतर है, दोनों जनरल है, बस बात है कि ई डब्ल्यू एस एक ऐसा जनरल का परिवार है जिसके पूरे परिवार की सालाना आय मिला करके आठ लाख रुपए से कम है, उसे भी ई डब्ल्यू एस कहा जाता है, ठीक है। तो जैसे वहाँ पे नॉन क्रीमी लेयर था ना, ओबीसी में वैसे ही यहाँ पे जनरल में ईडब्ल्यूएस होता है, तो इनके लिए भी ये हो गया। तो अब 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 इनके लिए भी सर्टिफिकेट आता है, उनके लिए तो ओबीसी का नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट आपको प्रूफ देना पड़ता है कि भाई यहाँ मतलब सरकार ने जाँच पड़ताल की तभी तो आप घोषित हुए। ऐसे ही जनरल कैटेगरी में अगर किसी को ईडब्ल्यूएस घोषित होना है तो उसे वो प्रमाण पत्र शो करना पड़ता है, इसका नाम होता है इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट, जो भारत सरकार द्वारा मिलता है पूरी जांच पड़ताल के साथ। जब वो पूरी जांच पड़ताल कर लेती है कि हाँ भाई इसके पास हज़ार स्क्वायर फीट में कोई जमा नहीं है, ज़मीन नहीं है, सौ स्क्वायर फीट में इसका कोई प्लॉट नहीं है जो नगर निगम में आता हो, ऐसा कुछ करके सब कुछ ना, एग्रीकल्चर लैंड इतनी है, सारी चीज़ें समझ गए दोस्तों। और फिर आप देख सकते हैं जो अनरिजर्व्ड है यहाँ पर 68 पोस्ट है, टोटल हो जाती है वन फिफ्टी नाइन। अब बचा फिजिकली क्या कहना चाहिए, फिजिकली हैंडीकैप लोगों के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो आ, ये ओ एच वाले जैसे ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप हो गए, है ना, मतलब हड्डी की बीमारी से ग्रस्त हैं, विजुअली इम्पेयर्ड यानी जिनको दिखाई नहीं देता, हियरिंग इम्पेयर्ड यानी सुनाई नहीं देता, और इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का मतलब होता है एक से ज़्यादा डिसेबिलिटी हो सकती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो उनके लिए कुछ कुछ पोस्ट है, ठीक है। तो जिनके लिए खुली सिर्फ वही भर सकते हैं। और याद रखिए दोस्तों, person with benchmark disability, person with benchmark disability चलता है, यानी हैंडीकैप को हैंडीकैप कब कहेंगे, यानी उसको कब सरकारी नौकरी मिलेगी, जब मिनिमम उसकी अपंगता चालीस परसेंट होगी। मिनिमम अपंगता चालीस परसेंट होनी चाहिए, अगर इससे कम है, है ना, यानी थर्टी नाइन परसेंट भी है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। कहने का मतलब ये कि सिर्फ इसके लिए वही एलिजिबल हैं जिनकी अपंगता जो है वो चालीस परसेंट मिनिमम है, इससे ऊपर कितनी भी हो सकती है लेकिन ये मिनिमम है, ठीक है दोस्तों। अब आपको मालूम हो गया होगा कि अगर फिजिकली इम्पेयर्ड भी हैं, इसका भी हैं, तो इसका भी सर्टिफिकेट देना पड़ता है, ठीक है। तो इनको भी अपने मेडिकल सर्टिफिकेट दिखा दिखाना पड़ेंगे चीफ मेडिकल ऑफिसर के द्वारा, जो कि साइन होंगे, ठीक है दोस्तों। अच्छा, अब यहाँ पर कुछ बात नहीं, अच्छा यही बताता हूँ कि पाँच सौ रुपये की आपकी फ़ीस भरनी है, ठीक है, पाँच सौ रुपये की फ़ीस रहेगी आपकी, और छः सौ रुपये की फ़ीस रहेगी, सॉरी छः सौ रुपये की फ़ीस है जनरल के लिए, ओबीसी के लिए। लेकिन एस सी, एस टी और पर्सन विद डिसेबिलिटी और महिलाएं, है ना, ये जितने भी लोग हैं इनको सिर्फ सौ रुपये की फ़ीस देनी है, इनको कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं है, इनको सिर्फ सौ देनी है। और बाकी जनरल के, जनरल के लिए और ओबीसी क्रीमी लेयर के लिए छः सौ फीस रहेगी। <clears throat> चलिए अब मैं बताता हूँ आपको एज रिलैक्सेशन के बारे में। देखिए एज रिलैक्सेशन ऐसा भाई, देखो एस सी एस टी को हमेशा पाँच साल की छूट मिलती है हर जॉब में, ओबीसी को हमेशा मिलती है तीन साल की छूट, ठीक है। अब मान लीजिए कि सर कोई फिजिकली हैंडीकैप है और तब वो आ जाए इसमें, क्या कहते हैं भाई, फिजिकली हैंडीकैप जो होते हैं वो भी तो जनरल हो सकते हैं, है ना, economic weaker section, OBC, S C S T के हो सकते हैं। तो अगर फिजिकली हैंडीकैप है और अगर वो जनरल और ईडब्ल्यूएस में आता है तो उसे दस साल की छूट मिलेगी। अगर physically handicap OBC non creamy layer में आता है तेरह साल की छूट मिल जाएगी। एस सी एस टी अगर हैंडीकैप है और वो इसको भरना चाहते हैं तो उनके वो पंद्रह साल की छूट मिल जाएगी। अब मान लो सर ये तो हो गया हैंडीकैप के मामले में, मान लो एक्स सर्विस मैन है कोई, अब एक्स सर्विस मैन को कितनी छूट मिलेगी भाई, एक्स सर्विस मैन को भी छूट मिलेगी, लेकिन इससे पहले देखना पड़ेगा कि उसकी कास्ट क्या है, क्या मतलब वो किस में आता है, किस कैटेगरी में आता है। अगर वो जनरल में आता है तो उसके हिसाब से उसे पाँच साल की छूट मिल जाएगी। अगर वो ओबीसी में आता है, नॉन क्रीमी लेयर में तो आठ साल की छूट मिल जाएगी, और अगर एस सी एस टी में आता है तो दस साल की छूट मिल जाएगी। समझ गए दोस्तों? चलिए बहुत बढ़िया। और ये फीस तो मैंने आपको बताई थी किसके लिए कितनी है, ठीक है। और आपकी सैलरी जो रहेगी वो आपके एक्सपीरियंस और पोस्ट के हिसाब से रहेगी, ठीक है। आपको याद रखना है जब आप फॉर्म भरने जाएंगे तो आपको अपना फ़ोटो याद रखना है, वो रहना चाहिए 20 से 200 के बी के बीच में, और सिग्नेचर को स्कैन करके रख लेना आपके 15 से 20 के बी के बीच में, ठीक है, है ना। और अभी डिटेल में बता दूंगा। तो सिग्नेचर और फोटो लगेंगे, और ये दोनों के दोनों जो है J P E G format में होना चाहिए। अगर आप इसे एडिट करोगे ना, अपनी फ़ोटो स्कैन करना और एम एस फोटोशॉप या सॉरी एम एस पेंट से खोलना, तो उसमें जब कंप्रेस करते हो जे पी जी में ही वो होता है, मतलब सेव होती है, ठीक है, सेव एज कर देना। अब देखिए, अब सर बाकी ये तो ठीक है सर, हम फोटो और सिग्नेचर तो कर देंगे, लेकिन सर आपने बोला कि हमारा वो भी लगेगा कास्ट सर्टिफिकेट, अगर हम एस सी एस टी के हैं, अगर हम ओ बी सी के नॉन क्रीमी लेयर के हैं, अगर हम इकोनॉमिक वीकर सेक्शन हैं, अगर हम एक्स सर्विसमैन हैं, या फिर हम ऑलरेडी सर्विसमैन हैं, मतलब कहीं काम कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए अगर आप पहले से कहीं काम कर रहे हैं तो आपको लगेगा नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भाई, क्योंकि क्या जिसके अंडर में काम कर रहे हो और दूसरे कंपनी का पेपर देने जब जाते हैं तो जिस कंपनी में हम काम कर रहे हो तो उससे इजाज़त लेनी पड़ती है, उसी इजाज़त को कहते हैं नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, जो आपको दिखाना पड़ता है यहाँ पर आके, ठीक है, उसको भी अपलोड करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब है कि फ़ोटो और अपनी सिग्नेचर को छोड़ करके बाकी जो भी आप रखोगे ना, जो भी अपलोड करना है ना, वो सारा कुछ पीडीएफ में करना है। सिर्फ फोटो सिग्नेचर जेपीजी में रहेंगे, बाकी सब पीडीएफ में रहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी लिमिट में अभी बता रहा हूँ। और यहाँ पर सब ये लिखा हुआ है कि कैसे सिलेक्शन होगा, तो देखिए सिलेक्शन मैंने बता दिया आपको, शॉर्टलिस्ट करेंगे आपको, और इसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा, ठीक है, ये तो मैंने आपको बता दिया था, है ना। और स्टेट वाइज होगा सब कुछ मैंने आपको समझाई दिया। ये गाइडलाइंस है कैसे अप्लाई करना है, तो खैर वो तो वहाँ जाके आप अप्लाई कर दोगे। अभी मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जाकर लिंक देख लेना, डायरेक्ट online Application के लिंक दे रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। तो परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है और कोई भी गलत जानकारी नहीं बनना, ठीक है। और जो लोग भैया सैलरी उठा रहे हैं वो अपनी सी टी सी है ना, कॉस्ट टू कंपनी जो होती है ना, मतलब ग्रॉस पेमेंट की, उसके ब्रेक की पूरी सैलरी कितना बेसिक है, कितना एच आर ए कटता है, कितना मेडिकल इंश्योरेंस मिलता है, वो जो कटता है पूरा का पूरा, कितना पी एफ आपका कटता है, वो सब कुछ उसमें आपको अलग से दिखाना होगा, ऐसा चाहिए, ठीक है। और नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ये सारे सर्टिफिकेट आपको रखने हैं, याद रखेंगे इस बात का, ठीक है। और यहाँ पर और ख़ास कुछ नहीं है, बाकी जनरल इंस्ट्रक्शन है। और मैं आपको दिखाता हूँ एनेक्जर, ठीक है। और ये रहा दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे पर्सनल इंटरव्यू के लिए आप तैयार हो गए। देखिए कहाँ है ये चीज़, ये जो आप देखते हैं ना, ये रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब भाई क्या है कि हम आपको अगर ये बना रहे हैं तो आपके रोल क्या रहेंगे, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगी, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखो इसमें साफ साफ बोला है कि जो रिस्क एंड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट है उसमें तो to monitor and adhere risk target and benchmark, ensure roll back of all cases in delinquencies, एक second, of products being managed, ठीक है। तो अब आपने यहाँ पर ये देखा कि अच्छा ठीक है, ये बात कही गई to monitor adhere risk target and benchmark. समझ जाइए कि आपसे इसी से वो क्वेश्चन पूछेंगे। जो रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे इतनी मेहनत करके उन्होंने लिखा है, वो मजाक करने के लिए नहीं लिखा है। वो ये तो देखना चाहते हैं कि आप कितने लोग इसे पढ़ करके आएंगे कि हमने ये पॉइंट दिए कि आपने इन्हें पढ़ा। यही है आपकी पीआई की तैयारी, है ना, यही आएगा दोस्तों, जो भी आना वो यहीं से आएगा। Maintain E M I S reports पूछ लिया कैसे मेंटेन करते हैं, ठीक है। Process management and R I C audit के बारे में है ये पूरा का पूरा। Handling a team of field executive and tele sales, वही हैंडलिंग कर सकते हैं, नहीं train and impart functional training skills, ठीक है। तो मतलब ये सारी चीज़ें आप एक बार पढ़ लेना और फिर ही वहाँ पर जाना। अच्छा, अब आगे देख लेते हैं। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा कि फ़ोटो आपको दो सौ बीस से दो सौ के बी के बीच में रखनी है भाई। और ये तो पता ना फ़ोटो कैसे खिंचाते हैं, पाँच सौ, क्या कहते हैं, पासपोर्ट साइज़ भाई, ना टोपी पहनी हो, ना आंखें लाल हो, ना गॉगल पहना हो, ठीक है। पीछे का बैकग्राउंड वाइट ही रखते हैं हमेशा, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आड़ा थोड़ा मुँह मत बनाना, बस इतना ही होता है और कुछ नहीं। तो दो बीस से दो सौ के बी और नहीं आना दोस्तों, जैसी फ़ोटो जो भी रखी ना तो उसको सर्च करना ऑनलाइन कंप्रेसर, है ना, online compressor, online image compressor search करना, जो पहले लिंक आएगा उसको क्लिक कर देना, वहाँ पे इमेज अपलोड बोलेगा और तुरंत वो आपको कंप्रेस करके दे देगा जेपीजी फॉर्मेट में, ठीक है। और सिग्नेचर आपको दिख गया होगा 10 से 200 के बी के बीच में होना चाहिए, ठीक है। और क्या सिग्नेचर कभी भी कैपिटल लेटर में नहीं करते, ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों, ठीक है। और बाकी सब जो भी रहेगा वो आपको पीडीएफ में रखना है, ठीक है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कुछ एनेक्जर, जैसे कि ये देखो, ये रहा एनेक्जर, आपको दिखेगा यहाँ पे कि ये जो सर्टिफिकेट है ये है एससी और एसटी, दिख रहा है, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब, है ना, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए ये फॉर्म उनको भर करके देना पड़ता है दोस्तों, ठीक है। ये एनेक्जर था एक, है ना। अब आप देखोगे यहाँ पर O B C, O B C other backward class जो अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन किसके लिए, यहाँ पर देखिए ये ब-, ये घोषणा करता है कि he does not belong to creamy layer, कि भाई क्रीमी लेयर में आप बिलोंग नहीं करते हो, है ना। और यही वजह है कि आप ओबीसी के आरक्षण के पात्र हो। ओबीसी का आरक्षण सिर्फ नॉन क्रीमी लेयर को मिलता है, कभी भी क्रीमी लेयर को नहीं मिलता है। इसलिए प्रमाण पत्र में घोषित करना पड़ता है कि I am does not belong to creamy layer, ठीक है। तो अब आपको इसका भी मिल जाएगा। और इसके चलिए आगे चलते हैं इसी के साथ। और दोस्तों ये है डिसेबिलिटी के सर्टिफिकेट आ गए। अब ये देखो, ये जो पहला डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट है ना, टोटल तीन है यहाँ पे, तो ये उनको भरना है जिनके पास ब्लाइंडनेस है, यानी विजुअली इंपेयर्ड लोग, ठीक है। इसको भर देंगे और साइन करवाएंगे। यहाँ पर आपको मालूम है कि ऑथराइज सिग्नेचर यानी मेडिकल अथॉरिटी के यहाँ पे सिग्नेचर होंगे, ठीक है। फिर ये भी डिसेबिलिटी का, लेकिन आपको दिख जाएगा ये वाला है जो मल्टीपल डिसेबिलिटी, यानी किसी के पास एक से ज़्यादा डिसेबिलिटी है, है ना, आँख कान मुँह खराब है, ज़्यादा है ये, है ना, या शुरू से ही ऐसा रहा है। अच्छा, और ये जो हमारा आ रहा है ये होता है दोस्तों मल्टी, हाँ ये दोनों का इनकेस अदर देन दोस्त, मान लो आपके पास पहली वाली डिसेबिलिटी नहीं है, विजुअली इम्पेयर्ड वाली, या सेकंड वाली भी नहीं है, उसके अलावा, और इसके अलावा कोई हैंडीकैप हो आप दूसरे तरीके से, तो आप ये वाला फॉर्म भर सकते हो, समझ गए दोस्तों, है ना। और एक और यहाँ पर आ जाता है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, ये दिख रहा है आपको ई डब्ल्यू एस के लिए, याद है ना, जनरल कैटेगरी में आठ लाख रुपए से कम कमाने वाले, तो यहाँ पर आपको सब मिल जाएगा। ये देखो यहाँ पर लिखा आठ रुपये से बिल, आठ लाख रुपए से बिलो है, है ना, पाँच एकड़ की ज़मीन नहीं होनी चाहिए, एग्रीकल्चर भूमि, हज़ार स्क्वायर फीट का मकान नहीं होना चाहिए, सौ स्क्वायर फीट का म्यूनिसिपैलिटी में नहीं होनी चाहिए, दो सौ स्क्वायर फीट का भी नहीं होना चाहिए, तो ये सब उनको भर के दिखाना पड़ता है। तो दोस्तों ये था यहाँ पर लास्ट फॉर्म। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, जैसी भी लगी हो दोस्तों मुझे बताइएगा ज़रूर, ठीक है। लिंक मैं आपको सारी इसके डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ये पीडीएफ भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो वहाँ पर क्लिक करोगे तो अपने आप डाउनलोड हो जाएगा, तो परेशान मत होना, एक बार आप खुद भी पढ़ लेना, मैंने एक बार पढ़ाई दी है, कहीं भी दिक्कत आए तो आप बिल्कुल बेझिझक पूछिए, मैं आपको पता ही है कि मैंने अभी तक किसी को निराश नहीं किया है, मैंने डाउट के जवाब दिए ही हैं और मैं देता रहूँगा दोस्तों, ठीक है। मैं आप ही के लिए यहाँ पे बैठा हूँ, साइट्स को मैं ही दिन भर देखता रहता हूँ, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप बस ये फॉर्म भरिए, बाकी मुझ पर छोड़ दीजिए, ठीक है दोस्तों। चलिए, आपने मुझे सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे, है ना। संपूर्ण टीकाकरण जरूर कराएं, दो गज की दूरी बनाए रखें और सुरक्षित रहें, ठीक है दोस्तों। और क्योंकि यही टाइम है जब जब कोरोना फैलता है, ठीक है। और बाकी अब आपने देख ही लिया कि व्यापम में भाई अभी जो कांस्टेबल का रिजल्ट आया उसमें ऐसा हुआ है कि काफ़ी चर्चा में चल रहा है कि पैंसठ नंबर वाला तो सिलेक्ट हो गया, लेकिन वहीं चौहत्तर नंबर वाला सिलेक्ट नहीं हुआ है। तो अब इसके मामले में पूरी जानकारी जब मुझे मिलेगी तो मैं आपको ज़रूर समझाऊंगा इसके बारे में, है ना, कि चल क्या रहा है। हालांकि ये नॉर्मलाइजेशन की पद्धति होती है, कभी-कभी किसी के कम नंबर होते हैं तो उसे बढ़ा दिए जाते हैं नॉर्मलाइजेशन के बाद, और किसी के ज़्यादा होते हैं तो कम कर दिए जाते हैं। अब नॉर्मलाइजेशन पद्धति कितनी अच्छी कितनी कारगर, इस पर भी मैं बात करूँगा कभी आपसे फुर्सत में, ठीक है। और यही हुआ था पिछली बार के पटवारी में भी, कई लोग के अस्सी अस्सी नंबर थे, बाद में उतार दिया था उनको साठ पैंसठ में, और जिनके साठ पैंसठ थे उनको अस्सी में उतार दिया था। तो अब बात है कि दोस्तों क्या पेपर टफ मानूँ, कितना पढ़ा लिखा हो। अब बताओ भाई, जो बेचारा बच्चा बहुत पढ़ा लिखा हो, कई लोग कहते हैं सर आपका ईजी पेपर था इसलिए इतने नंबर आ गए। अरे भैया तो ये उसकी गलती है क्या, क्यों ईजी सेट कर रहे हो आप? इजी बोलने के लिए, ये एक्सक्यूज़ देने के लिए कि ये इजी पेपर है तो हम आ, आ, और आप होते कौन हो ये घोषणा करने वाले कि इजी पेपर था? ये कौन है जो तय करते हैं कि इजी पेपर है कि नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो मैं बिल्कुल इनका दर्द समझता हूँ, ये बिल्कुल गलत बातें हैं, है ना, कि भाई अस्सी नंबर लेके आया, नंबर नंबर होता है दोस्त यार। जब आपने कट ऑफ रखा था तो उस हिसाब से आपको रखना चाहिए था। ये नॉर्मलाइजेशन की पद्धति जो है कई लोग को समझ में नहीं आई है, है ना, और पचती भी नहीं है, ठीक है। और पच भी जाए ना तो मैं ये कैसे मान लूँ भाई, कोई कैसे कह रहा है कि ये वाला इजी पेपर है, ये वाला टफ पेपर है, हैं? और मान लो अगर मैं बहुत पढ़ा लिखा, बहुत अच्छे से पढ़ता हूँ, मेरा जी के जी एस बहुत अच्छा है, है ना, अब मेरे किस्मत से मुझे अगर सस्ता पेपर मिल गया, है ना, तो मतलब मैं पढ़ा लिखा नहीं, मेरी सिलेक्शन नहीं करोगे फिर आप? ऐसा है क्या कि मैं अस्सी नंबर भी ले आया लेकिन अब मैं खूब पढ़ा भी, सब कुछ मुझे आता भी बहुत अच्छा था, लेकिन सिर्फ किस्मत इतनी हो गई कि मुझे टफ पेपर नहीं मिला, मुझे मिल गया ईजी पेपर, तो आप मुझे सिलेक्ट नहीं करोगे। आप ये बोल दोगे नॉर्मलाइजेशन पद्धति है और आपके कम नंबर है तो आपको हम सिलेक्ट नहीं करेंगे, और दूसरा आपका पेपर जो था वो ईजी वाला था। ये एक नए नए एक्सक्यूजेज है दोस्तों, ठीक है। तो इन पर काफ़ी बहस होना बहुत ज़रूरी है, तो अपन फिर कभी इस पर अच्छे से बात करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, अपना ध्यान रखें।